एक राइस मैं शिशांक आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर तो चलिए आज मैं बात करता हूं राकिश कंगरवाल ची के बारे में जो की इंडिगो के को फाउंडर थे तो मैं बताना चाहता हूं कि उन्होंने अभी अभी रिसेंटली इंडिगो से से एक मिस्टर भाटिया थे वो भी उनके को फाउंडर थे और यह मिस्टर गंगवाल जो थे वो भी मतलब इन दोनों ही नहीं कंपनी स्टार्ट की थी और कुछ मतलब क्लैशिस हुए थे इनके बीच में जो मैंने पढ़ा है और जिसके विज़े से मिस्टर गंगवाल जो ह जो 36% उनके पास स्टॉक्स थे वो अब दीए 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 डेलूट कर गया है तो हमको यह समझना चाहिए कि देखें को फाउंडर के बीच में भी कॉन्फिक्स बहुत होते हैं और इन फाइट होती है और अल्टिमेटली कोई ना कोई को फाउंडर लगता है कि अगर मेरी अब बात नहीं सुनी जा रही है तो हम क्यों इस कंपनी में रहे हैं तो वह पहले बोर से रिजाइन मारते हैं फिर देगे देगे वह अपने स्टॉक्स को नंबर ऑफ स्टॉक्स को डेलूट करते हैं तो मुझे जहां तक पता चला है जो कि इंडियो के को फॉंडरते और उ वह अपने पूर्गे स्टॉक्स को डेलूट कर देंगे बट उनकी जो वैल्यू है स्टॉक्स की वह 3600 करोड तक की है और वह फिलहाल यूस में स्टे करते हैं तो आगे आने वह वक्त में यह देखना जिल्चप्स दिल्चप्स होगा कि कैसे यह प्रोसर्स आगे बढ़ता ह है और क्या क्या चीजें नई चीज़े अभर क्या आति है आपको पते ही होगा इंडियो का सबसे बड़ा mart चेर in Holland में हैं उनका लगबग 50-60% मार्केट शेयर है शाहिए दूस्से भी जादा हो बट उनका हाफ मार्केट शेयर उन्हीं के पास है तो और ये इंडियो का सबसे इंट्रेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि उनके जो फांडर्स थे या को भी जो उनके फांडर्स हैं या फिर को फां हुआ है जो कि एक खुद में एक बहुत प्रैक्टिकल करने वाली चीज होती है और एक एक्सपेरिमेंट होता है कि देखते हैं सक्सेफूल होता है यानि आपको इंडियों के बागे में ज़रू पढ़ना चाहिए और हो सके तो इसके बागे में आप भी मेरे कवरेंड वॉ लाइक करना हो कर दीजेगा और शेयर जरू कीजेगा दोस्तों के वीच में चलिए बाए बाए